स्वागत है आपके फिर से आपके यूटूब चैनल पर आप देख रहे हैं इंडियन रेलवेफ फैन्स आर्मी जिसने भी अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब ने क्या वह प्रिस इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लिजे दोस्तों जैसे कि आप लोगों को आज का थमिनल देखे पता चली गया होगा कि आज की वीडियो में हम के इस टोपिक के अपर बात करने वाले हैं दोस्तों आज की वीडियो में हम आप लोगों को बताएगे के रेलवे स्टेशन पर रोड शब्द का मतलब क्या होता है और वे क्या खास जानकारी देता है दोस्तों आज की वीडियो में इस टोपिक के प्रविसार से आप लोगों को बताने वाले हैं दोस्तो आगे बनने से पहले आप लोग से छोड़ से कुछ आरस है प्लिस इस फीडो को एंटर देखना बिना स्किप करे तो चले दोस्तो बिना किसी देरी के आगे बढ़ते है रेलवे स्टेशन रेलवे लाइन और यहां तक की ट्रेन पर लिखा गई शब्दो या संकेतों क के खास मतलब होते हैं यह अपने में कई ना कई जानकारी समेटे होते हुए एक बार शायद आपने भी जुरू नोटिस किया होगा कि वह यह है कि देश में बहुत से रेलवे स्टेशनों के नाम के पीछे रोड शब्द होता है हाला कि जिस शहर का वैर रेलवे स्टेशन है उसके नाम के पीछे रोड शब्द नहीं है जैसे हजारी बाग रोड राची रोड और आबू रोड रेलवे स्टेशनों के नाम के पीछे रोड लिखा है पर इन तीनों ही शहरों के नाम के पीछे से यह गायब है आखिर ऐसा क्यूं तो चलिए दोस्तों बताते हैं रेलव से दूर है यानि आपको रोड द्वारा उस शहर तक जाना होगा रेल वहां तक नहीं जाती है क्यों रो पर यह सवाल में जवाब में भारतिय रेल में परधान मुख्य प्रशाशनिक अधिकारी अनिमेश कुमार सिना ने बताया रेल विस्टेशन के साथ रोड शब्द का रोड नाम वाले स्टेशन से शहर की दूरी 2-3 किलमेटर से लेकर 100 किलमेटर तक भी हो सकती है जैसे वसाई रोड रेल वे स्टेशन से वसाई 2 किलमेटर है तो कोडाई नाल रोड से कोडाई नाल शहर की दूरी 80 किलमेटर है हजारी बाग रोड रेल वे स्टेशन से हजारी किलमेटर तो हजारी बाग सुरी जंगीपूर रोड रिल्वे स्टेशन से जंगीपूर शहर साड़े साथ किलमेटर दूर पर सित है हाला कि बहुत से ऐसे रिल्वे स्टेशनों के आसवास भी काफी अबादी वाले बसे वे हैं लेकिन जिस वक्त ये railway station बने थे तब वहाँ कोई नहीं बसता था तो चलिए दोस्तों आप लोगों को बताते हैं कि क्यों ये railway station बने हैं शहर से दूर कुछ शहरों तक railway land बिचाने में कोई बड़ी बादा आने पर ही इन शहरों से दूर railway station बनाए गए जैसे माउंट आबू पहाड पर railway line बिचाना अत्यन ही खर्चिला था तो आबू से 27 किलिमेटर दूर पहाड से नीचे railway station बनाया गया दोस्तों इसी के साथ हमारी आज की जानकारी समाप्त होती है दोस्तों आशा करते हैं कि आप लोगों कोई जानकारी पसंद आए होगी दोस्तों अगर आपे चैनल पर पहली बार रहे हो तो चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब जिल कीजिए अपने दोस्तों के साथ मिलते कुने डिस वीडियों में जाहिन, जाए भारत, I love you guys